Welcome students, आपको यह information देने के लिए कि छोटी सी वीडियो बनाई जा रही है, जिसके अंदर आपको यह बताना है कि re-evaluation का जो result है वो declared हो चुका है, आईए देखते हैं कि आप जो result है वो आप कहां पर जाकर देख सकते हैं, आपको सबसे पहले Google का जो search engine है उसको आप open करें और वह dot mic dot in, तो आप इस पे अगर आप जाएंगे तो website पे आपको option दिखाई देंगे, तीन option है, और आपको जाना है यह last वाले option पे, जहां पे लिखा हुआ है updated after revaluation, तो यह updated वाले पे आपको link पे जाना है, इसमें आपको 12th class का जो result है, updated result आपको दिख जाएगा, उसके बाद आ आपको क्या करना है, इसके अंदर अपना role number enter करना है, school का number enter करना है, center का number enter करना है, और admit card की ID आपको enter करना है, तो यह सारी के सारी information आपके पास होनी चाहिए, और उसके बाद आपको button दबाना है, submit का, तो फिर आप अपना result जो है, updated जो result है, वापको दिख जाएगा, तो इ all the best आप सब को, जिस ने यह revaluation का जो apply कर रखा था, तो अगली वीडियो में मिलते हैं, thank you for watching.